तो हेलो वाइस आज का अपना टॉपिक है स्केल्प और यह स्केल्प जो है यह अपना फर्स्ट वीडियो है अपनी हेड नेक के ऊपर अभी तक अपन अपर लिम लोर लिम थॉर एक्स पैल्मिस अब्डॉमिन के सारे आएंप टॉपिक देख चुके हैं मोर देन हंड्रेड वीडियो से भी ज्यादा में मेरे यूटूब चैनल पर अपलोड कर चुका हूं और बीडीजी के दो वॉल्यूम्स अपन कर चुके हैं तो अब बस स्रिफ आपको 40% अनाटमी ही अपनी बची है अपनों करना हेड एंड नेक, नियॉरोलोजी, उसके बाद आपन देखेंगे इसके मेंली क्लिनेकल, तो सबसे पहले अपना आज हैड और नेक्स में टॉपिक उठा रहे हैं इसका स्कैल्प, तो आज मैं आपको पूरा स्कैल्प के बारे में बताऊंगा, इसके क्या फीचर है, क्या-का इसकी लेयर होती है, उसके बाद क्या होता है, यह तो है यूनिवर्सिटी में, सकैल्प जो है, एक शौट नोट लिखने के लिए जाता है, तो मैं जो मेरे जो नोट आपको बनाए हैं, मैं मेरे आपको नोट भी प्रोवाइड कर वाओँगा, फिर यह भी बताऊंगा, वीडियो की एंड में किस तरी दिख में आपको लिखना है तो अच्छे से आप जो है मेरी वीडियो के साथ बने रहना एंड तक तो सबसे पहले अगर मैं आपको बताऊं इस स्केल्प एचली में होती क्या है जो अपना शल्क बोन रहती है जो अपने खोबडी की जो बोन है उसके ऊपर जितनी भी अपने की फाइव लेयर्स उन सारी लेयर्स को मिला के जो है अपन बोलते हैं स्केल्प तो अपन को करना क्या है इन सारी लेयर्स को जो है अपन को डिटेल में पढ़ना है किसकी जो पांचो लेयर होती है सबसे पहले अगर आपन देखें बिलकुल आउट में सबसे पहले आपके प यह अपनी एक aponeurotic layer है जो अपनी मसल रहती है उसके अपना इंसर्शन वाला पार्ट है वो मिल लिए अपना रहता है फ़र लिए पर अपनी लियर का आपन बोलते है पाँच लियर को अपन को अपनी नोटो में देखेंगे उससे पहले मैं आपको इस का जो है एकस्टेंड बता देता हूँ उसको दिखाने के लिए मैं आपको 3D model दिखाता हूं क्योंकि में इसको क्या अगर 2D में अगर देखेंगे ना पन तो अच्छे से अपन को इमाइजिन नहीं होगा तो यार अब अब मेरे आपको 3D model देखो तो अब मैं बजाता हूं स्कैल्प जो है वो इंटेरियर में अपने जो बोन है ना उसमें कहां से अटेच रहती है तो मिलनी इंटेरियर में यह आपको दिख रहा होगा इसको अपन बोलते हैं попроб कि इसके अंदर प्रेजेंट अपना रहता है लिए जश्क इस बोनी ऑर्रभिट के सुपीरियर में यह जो मार्जिन है लाओ यह वाली इस sulphra-orbital margin तो interior में scalp की जो layer है वो क्या करती है इस supra orbital margin पे जो है attach होती है then यहां से पूरा extend करेंगी और अपना जाएंगे posterior side में और posterior side में अगर आप देखो आपको अलका साइग elevation दिखेगा उसे अपन बोलते है external occipital protuberance यह आपको दिख रहा है न तो posterior में इस external occipital protuberance पर attach होती है तो आपकी supra orbital margin से आएगी attach होके and posterior में यहां पे जो आपको दिख रहा ना यह protuberance वहां तक अपनी होती है attached उसके अलावा यह जो external occipital protuberance जो है वह आपका पूरा एक line दे रहा है यह आपको दिख पा रही होगी मतलब इससे इससे आपकी ऐसी जो line निकल रही है ना उसी को आपन बोलते है इस स्केल्ब के सारी लेयर जो है न दोनो साइड में लेटरल में यह आपको दिख रहा है न यह उसको आपन बोलते हैं इस सुपीरियर टेंपोरल लाइन एस साइड में सुपीरियर टेंपूरल लाइन पर जो है attach होगा तो कि इस तरीक ऐसे जो है स्केल्प का अपना रेता है एक्स्टेंशन और यार अगर मैं तुम्हें थीडी मॉडल से नहीं दिखाता ना तो तुम्हें अच्छे से यह क्या इमेजन नहीं हो पाता इसलिए मैं तुम्हें का बिल्कुल हर चीज डीटेल में बताता हूं अपन बिल्कुल लोर लिम से इंधस शिटतर यह करेनियम अब अब इन इन सारी लेयर्स को जो है एक करके डाजल में देखते हैं इन før में वह रेला में यार कों सी लेयर का इसका क्या मेंद फीचर होता है अब आप देखो ऑटसे कि सब्रुद्स जो इसकी सब्राइड सिकिन है नwy वह इनल्य वह होता है और उसके अंदर रहते हैं आपके sweet and sabaceous gland बस आपको क्या जो मैं आपको इतना quality contain provide करवा रहा हूँ ना आपको इतना ही अच्छे से याद होना चाहिए इसका feature क्या है सारी layers के features क्या है तो में लिए skin पर याद कर लेना कि वो ठिक होती है और इसके अदर में अपने present होते हैं ब क्योंकि अपनी है superficial facia और यार mainly the superficial facia है ना वो क्या करती है अपनी skin को इसकी तो third epic neurotic layer है ना उसका main contain अपना होता है blood vessels और यार यही एक main reason है कि अगर आपनको थोड़ा सा भी अगर अपनको शल्क बोन पर लगे जाती है ना तो आपनका जो है blood निकलने लगता है खून निकलने लगता है क्योंकि mainly अपना जो superficial fascia है ना उसके अंदर बहुत ज़्यादा आपने रेती है blood supply फिर इसके अंदर अगर आपन देखें तो यह जो लेयर है वो more fibrous and dense होगी इन center में कि mainly जो इसकी जो superficial fascia वाली लेयर है ना वो अपनी center में बीच वाले part में ज्यादा fibrous and dense होती है as compare अपन करें periphery में उसके लावा यह मैं आपको बताई चुका हूँ यह contain करती है अपने blood vessel और यह अपनी skin को इसकी अपरोनिटिक लेयर से अच्छे से attach करवाने का काम वो करती है उसके लावा जो superficial fascia है ना उसके अंदर अपनी तीन muscle में present होती है में लिए क्या होता है पहले आपका है माम में तीन मुली साब को बताता हूं पहले skin then superficial fascia then deep fascia के बीच में अपने तीन मसल होती है एक तीनों मसल्स हो है कि सुपर्फिशल फेश्या के लोगर वाला पार्ट में रहती है और में अपने यह तो इसकी थर्ड़ लेयर है ना इसकी एप्परिणिक लेयर उसमें जाकर आटेच होती है मैं आपको बताऊं कौन-कौन सी मसल है और इन मसल में भी यार सिर्व आपको इसकी अटेचमेंट और इसका नफस अपलाए यह दो चीजे आपको में लियाद करना होता है सबसे पहले इसके मसल है वह है औक्सिपिटो फ्रेंटालिस मसल यह नाम से ही बिलूल क्लियर समझ महारा है कि इसकी दो बैली होंगी एक इस देखो तो यह वाली मसल है यह अपनी फ्रेंटालिस मसल जो ऑक्सिपिटो फ्रेंटालिस है ना यह है इसकी फ्रेंटाल बैली जो की फ्रेंट में है अपनी दैन इसके पीछे आपकी प्रेजेंट है इसकी ऑक्सिपिटालिस बैली मैं क्या करता हूं इसको सेपरेट करता हू आपके लिए यह आपको बिल्कुल क्लियर दिख रहा होगा इसके occipital belly तो अगर अगर आपन देखें तो इसकी occipital belly है ना वह अपनी होती है small अगर अगर अपन फ्रंटेलिस से compare करें ना तो इसके compare में इसकी occipital belly अपनी होती है small और यहां पर दो प्रेजेंट होंगी दोनों साइड तो इसकी दोनों की दोनों occipital belly जो है वह अपनी separate रहती है पहले तो छोटी है ऊपर से दोनों separate ही है वही अगर अपन फ्रंटेलिस मसल देखें तो उसकी जो बैली है वह में लार्ज है और जो दोनों बैली जो होती है वह अपनी partially united होती है मैं आपको दिखाँ यहां पर यह मेली लार्ज है और जो इसकी सेम साइड में एक और मसल होगी वह दोनों की दोनों जो है अपनी पाचली unite होगी जोड़ी होई रहेंगी उसके लावा अपन इसका देखें है अटेचमेंट तो मेली जो occipitalis मसल है ना वह अपनी कहां सा राइस होती है वह अपनी मेली आराइस होती है लेटरल टू-थर्ड और सुपीरियल न्यूकल लाइन से मैं आपको बता भी चुका था यह दिख रहा है आपका एक्स्टर्नल प्रोटोव्राइस से यह पूरी लाइन दिख रही है उसी लाइन को आपन बोलते हैं सुपीरियल न्यूकल लाइन उसके टू- टेंपोरो प्राइटालिस्व मसल इन सब मसल को नाव सप्लाइए अबने करती हैं तो य जो चोपी।ल होती है अपनी सप्लाय होती है पोस्ते अपने पैफ नभ पोस्टेरियर वाली के नम राइब पोस्टेरियर ऑरिकुलर प्रांश आगा लाज़ नभ फाइब थिक्तल का चीजों केरे चार्च के साथ। ओर नमें बजाष रॉषटेर अश्यका सब्सटारिकलर मेरे स्यातों हो ऐस पَّचितली में की इनियों आपने नफंस जब में बेहने लुग केने लूगा गया फैजल मसल तो में आपको दिंगेस्ट तो में आपको दिखांशार सेप्राइट करेत करे elder शबहनित थे छी जो ब्रांश से में सब्सक्शन ऊज्जा फेश्ज नवग गफ में सफ्लाई सबार इससे यवालिको लिटल सिकेंट को मुशे करने एंपॉरो पराइटाल सेख़्ा से वीनष जाने लिटसमीन दिकिष। ने फिर ही अपनी आराइज होती है from temporal facia and fuse with apicaranial aponeurosis यहाँ पी फेशया प्रेजा रहती है उसको अपन बोलते हैं temporal facia यह एचलू में अपनी temporal facia से ही आराइज होती है यह मसल और इसके तो third layer जो होती है ना अपनुरिटिक लेयर उसमें जाकी अटेश हो जाएगी दैन आपने इसका देखें सप्लाइ नव सप्लाइ तो इसका नव सप्लाइ बिल्कुल सेम होगा जो फ्रेंटल मसल को करती है न वही इसका नव सप्लाइ होता है टैंपोरल ब्रांच और फेशियल नर्फ तो इसका हो ग कि अटेश्मेंट तो इंटेरियर में आपको फिरीए मोटल रखना पड़ेगा साइड में तब इससे नव इंटेश्मेंट दिखेंगी ए कि तो दिखेंगी लाइट से यही अपने पूरी एपी करेणियल एपनियोरोसिस तो इसमें अगर आप देखू तो एप्यकरेणियल aponeurosis interior में किसे attach है वो अपने attach है frontalis muscles है किफिना frontalis muscle उसके अलावा आपन देखे posterior में तो posterior में अपना यहां present रहता है external occipital protuberance यहां आपको देख भी रहा होगा तो पीछे external occipital protuberance पर attach होगी और इसी से side में अपने निकलती superior nuchal line पर attach होगा उसके अलावा side में अगर आपन देखें तो अचली में क्या इसने बनाया नहीं है side में क्योंकि side में यहां पे मसल है temporalis तो इस 3D model में ड्रॉन ही करा तेकिन actually में real में क्या होता है यहां पर दिखा है आपको इसको अपन बोलता है zygomatic arch मैं आपको पेंच करके दिखाता हूं मैं किसकी बात कर रहा हूं ति अगर आप मेरा मत यहां में पेंच देखो यह वाइट सिल्फ में पेंच करा आपके लिए यह इसको अपन बोलते हैं zygomatic arch यह अच्छे से याद कर लेना तो यह अपने side में zygomatic arch तक extend करती है तो side में superior temporal line और इसका extension अपना होता है zygomatic arch तक उसके बाद अपन लेते हैं इसकी fourth layer जो कि अपनियों की loose areola tissue के layer तो यार इसमें भी आपको बस extend ही याद करना है कि इसका extension जो होता है न वो अपना interior में होगा eyelet से मैं क्या करता हूं muscle height eye देता हूं आपके लिए पूरा यह देखिए तो interior में यह attach होगा अपना eyelet से उसके बाद posterior में वोई superior nukle line से और इस side में यह आपको दिख रहा होगा इसको अपन बोलते है superior temporal line और यार आप क्या करो यह उसके एक्स्टेंड है आप तो याद कर लो क्योंकि most of layers में यह तीनों attachment तो इसके सेम ही है interior, posterior, इस side की तो आपको क्या जादा याद करना में महनत नहीं लगेगी तो आपके यह याद कर लो क्योंकि most of layers में तीनों layer सेम ही है अपनी इसके attachment फिर आपन देखते हैं इस layer का key point क्या है तो actually में यह जो layer है ना loose areolar tissue के layer इसमें आपका present होता है immisery veins और मैं आपको बता हूँ यह immisery vein करती क्या है यह mainly अपना external cranial vein को internal cranial vein से जोणने का काम वो करती है actually में क्या होता है जो internal venous sinus जो होता है ना मैं आपको इसको 3D model में दिखा दूँगा यह पूरा अपने जो पूरा अपना शल्क हो ना उसके अंदर पूरा अपना sinus होता है veins का तो उन सब को external cranial vein जैसे के अपने internal jugular vein external jugular vein उससे में लिए connect करवाने का काम जो है वो imagery vein करवाती ह और में लिए अपने imagery vein को पैसेज कौन प्रोवाइड करता है वो आपको पैसेज प्रोवाइड करेगा loose areolar tissue तो आप अच्छे से point याद कर लेना दैन फिर आपने इसकी last layer पाएंगे जो है इसकी epic aranium वाली layer तो यार जो इसकी epic aranium वाली layer जो है वह अपने loosely attached होगी surface of bone तो यार यह सारी layers के मैंने आपको specific point बता दिये और जितना भी मैंने मेरी notes पर प्रोवाइड करवाया ना पुबल्वल quality contain है तो अब आप क्या करों मैं आपको इसके पुरा screenshot प्रोवाइड कर देता हूं मेरे सारे notes का पर अगर इसका screenshot में अच्छी quality नहीं आए मेली क्या होत आपको अच्छी नोट्स के डाउनलोड कर लेना उसके अलावा मैं तुम्हें फिर यह भी बता हूंगा इसको युडिवर्सिटी में कैसे लिखना है तो आपको सरिफ सारी लेयर लिखना है और उनके में में जो specific point है वो आपको लिखना बढ़ेंगे मतलब मैं आपको बहुत बार बाता चुका हूं अपर लेम लोवर लेम में भी अपन में लिखते हैं heading में और points में ना कि paragraph में लिखके क्योंकि जितने आप अच्छे से लिखोंगे examiner को उतने अच्छे से समझ में आता है वो mainly आपको representation ही देखता है कि किस तरीके से जो है आप अपने answer का representation कर रहे हो तो आप इसके सब के पास है तो आप इलकुल scalp की heading डालना इसका intro वाला point लिखना फिर आप इसमें लिखना extend फिर आप थर लेयर लिखोंगे वो किस से बनी है made up of five layers उसके बाद आप इसकी हर लेयर को जो आप अलग से अच्छे से समझाऊंगे इसकी हर specific layers को आप समझाना उस जिसमें आपकी सारी layers इसमें अच्छे से detail में है पहले skin फिर दूसरी superficial fascia फिर deep fascia फिर loose areolar tissue then pericaranium बिल्कुल सारी layers का separate में दिखनी चाहिए ऐसा बिल्कुल clear आपको एक diagram बनाना है और क्या होता है mainly इसका blood supply जो है न वो भी बहुत important रहता है तो इसकी जो part 2 वीडियो है न व आपन ने इसका पूरा पूरा layers के बारे में समझाया और इसकी part 2 वीडियो के link है न बिल्कुल i button पे है तुम बिल्कुल time waste मत करो i button पे जाओ और इसकी part 2 वीडियो भी देख लो तो thanks for watching and keep learning